हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? सीरियल स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बेल आइकन दबा के सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। अगर आपने the golden spoon के पिछले एपिसोड नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो जाके देख लें। एपिसोड की शुरुआत में दिखाते हैं जुनताई अपना जुर्म कबूल कर लेता और मीडिया उससे सवाल कर रही होती है, लेकिन जुनताई कुछ नहीं बोलता है। वहीं दूसरी तरफ लीसंग को देखते हैं जो जूही के पास जाता और उससे कहता है कि देखा मैंने तुम्हारे डैड को नहीं मारा है, अब हम दोनों दोस्त रह सकते हैं क्या? तो जुनताई भी कहती है मुझे तुम्हारे ऊपर शक था इसलिए मुझे माफ कर दो, हम दोनों अब अच्छे दोस्त बन के रहेंगे। वहीं दूसरी तरफ हमें ओरिजिनल हियोंगताई दिखाया जाता है जिसके पास वही Golden Spoon होता है और वो कुछ फ्लैशबैक सोच रहा होता है, जहां पर वो देखता है कि टनल के पास उसे ओल्ड लेडी मिलती है और वो उससे वो Golden Spoon ले लेता है, जिसके बाद वो ओल्ड लेडी उसे बताती है कि तीन बार खाना खाने के बाद तुम्हारे पैंट स्विच हो जाएंगे। ओल्ड लेडी और बुक से मिलती सारी बातें देखने के बाद हियोंगताई को समझ में आ जाता है कि वो असली हियोंगताई है और लीसंग ने उसके साथ यही किया है। वो सारे अपने साथ हुए इंसिडेंट को सोचने के बाद समझ जाता है कि लीसंग ने उसके पैंट्स को स्विच किया स्पून के जरिए। इसके बाद असली हियोंगताई लीसंग के घर में डिलीवरी करने जाता है। वो फूड की डिलीवरी करने के बाद उनकी मेड से कहता है कि वो काफी भूखा है, उसे कुछ खाने को मिल सकता है क्या? वो सुबह सुबह ब्रेकफास्ट करके नहीं आया है। जिसके बाद हम देखते हैं ओरिजिनल हियोंगताई को खाना दिया जाता और वो वही Golden Spoon के साथ खाना खा लेता है। वहीं दूसरी तरफ हमें मीटिंग का दिखाया जाता है जहां पर हमें ओरिजिनल लीसंग दिखाया जाता है। डोशिन ग्रुप में फिजिकल डिवीजन की वजह से कुछ परेशानियां आ रही होती, जिस वजह से लीसंग सभी को सारी बातें समझाता है। उसके डैड भी सारी बातें सुन रहे होते हैं। ओरिजिनल लीसंग की बातें सुनने के बाद हियोंगताई के डैड उसको अपने ऑफिस में बुलाते और उसे कहते हैं तुम करना क्या चाहते हो? तो लीसंग उनसे कहता है जितने भी जुनताई की शेयर हैं मैं चाहता हूँ कि जुनताई के सारे शेयर आप मेरे नाम कर दें और उन शेयर को मिलाकर फिजिकल डिवीजन की वजह से मैं डोशिन ग्रुप को फायदा पहुंचा सकता हूं। तो उसके डैड उससे कहते हैं कि तुम ये क्यों करना चाहते हो, मुझे इसका कोई रीजन दो। तो लीसंग उनसे कहता है ये सब जुनताई की वजह से हो रहा है, शेयर होल्डर अपने शेयर बेच रहे हैं क्योंकि जुनताई ने मर्डर किया है और आपको मेरे नाम शेयर इसलिए करना चाहिए क्योंकि मैं आपका बेटा हूँ, मैं आपका बेटा हूँ और इससे बड़ा रीजन मैं आपको नहीं दे सकता हूँ। फिर लीसंग उनसे कहता है अगर जुनताई वाला काम मैं करता तो आप क्या करते? तो उसके डैड कहते हैं कि मुझे पता है तुम मर्डर नहीं कर सकते क्योंकि तुम मेरे बेटे हो। फिर लीसंग बाहर आता और सोचने लगता है कि जब मैंने मर्डर नहीं किया ये बात डैड को पता थी तो फिर वो इस केस को इतना बढ़ा क्यों रहे थे? वहीं दूसरी तरफ़ हमें जूही दिखाई जाती है, जो सारी बातों से काफ़ी परेशान होकर ड्रिंक कर रही होती है अपनी दोस्त के साथ। और वो ओरिजिनल लीसंग की बातों को सोच रही होती है। उसने ड्रिंक बहुत ज़्यादा कर ली होती, इसी वजह से उसे चारों तरफ़ ओरिजिनल लीसंग दिखाई दे रहा होता है। जूही को समझ में नहीं आ रहा होता है कि हांगता लीसंग की तरह बातें क्यों करता है। वहीं दूसरी तरफ़ हमें योजिन के फादर का दिखाया जाता है, जो योजिन के रूम में जाते हैं। योजिन के फादर तांत्रिक की बातों को सीरियस लेकर उसके रूम को तलाशने लगते हैं। तभी उनको वहाँ पर जंग नारा और उसके डैड की फ़ोटो मिलती है। वो फ़ोटो देख रहे होते हैं, तभी वहाँ पर योजिन आ जाती है तो उसके डैड फ़ोटो को छुपा लेते और बाहर निकल आते हैं। बाहर आकर वो जंगनारा के डैड की फ़ोटो को देखकर जंगनारा के डैड का पता लगाने के लिए बोलते। वहीं दूसरी तरफ़ हमें ओरिजिनल हियोंगताई दिखाया जाता है, जो लीसंग के ऑफ़िस में आता और उससे कहता है, मुझे उस दिन के लिए माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारे ऊपर शक किया उस बेकार सी बुक की वजह से। फिर ओरिजिनल हियोंगताई लीसंग से कहता है कि मैं एक वेबटून बना रहा हूँ जिसमें मैंने अपने आप को हियोंगताई बनाया और तुम्हें लीसंग बनाया है। ओरिजिनल हियोंगताई की बातें सुनने के बाद लीसंग काफ़ी पैनिक हो जाता है। ये सारी बातें हियोंगताई देख रहा होता है और वो मुस्कुरा रहा होता है। फिर ओरिजिनल हियोंगताई उससे कहता है कि मैं तुमसे बाद में मिलूँगा। ये बोलकर वो बाहर चला जाता है। लीसंग काफ़ी परेशान होता है हियोंगताई की बातों से। लीसंग काफ़ी परेशान होकर चर्च में आकर बैठ जाता है। तभी उसे आहट होने लगती है चर्च में, तो वो काफ़ी डर जाता है। तभी वो पीछे देखता है। पीछे देखने के बाद वो काफ़ी सहम जाता है क्योंकि जूही काफ़ी नशे में होती और वो अजीब सी हरकतें कर रही होती है। लीसंग जूही से कहता है, मैं तुम्हें घर पर छोड़ दूँगा। जूही काफ़ी नशे में होती, वो अजीब सी हरकत करने लगती है। वो गटर से जाकर सारी चीज़ों को बिगेरने लगती है। फिर ओरिजिनल लीसंग जूही को घर पर लेकर जाता है तो जूही लीसंग से कहने लगती, जब मैंने पहली बार लीसंग को देखा तभी मैं उससे प्यार करने लेकिन मैंने दस सालों में देखा कि उसका बिहेवियर काफ़ी अजीब हो रहा है, इसीलिए मैं उसके करीब नहीं जा सकती हूँ। वो पहले जैसा लीसंग नहीं रहा है। ये सारी बातें लीसंग समझ जाता है कि वो उसकी तरह बिहेव नहीं करता है। वहीं दूसरी तरफ़ हम देखते लीसंग अपने घर जाता है, जहाँ पर उसकी मेड बताती कि लीसंग ने कल मुझसे खाना मांगा था। ये सुनने के बाद ओरिजिनल लीसंग सभी मेड से कहता है कि अब कोई दोबारा उसे खाना नहीं देगा। लीसंग समझ जाता है कि ओरिजिनल हियोंगताई के पास Golden Spoon आ चुका है। फिर हमें दूसरा सीन दिखाया जाता है जहां पर लीसंग जूही से मिलने जाता है और उसे कल रात के लिए टीज करते हुए कहता है कि लीसंग काफी बुरा है, तुम्हें उससे दूर रहना चाहिए। जूही ये बातें सुनने के बाद गुस्सा हो जाती और वहां से जाने लगती है।
जूही उससे कहती कि मैंने नशे में कुछ भी बोल दिया, लेकिन मैं लीसंग के साथ खुश हूँ। ये बोलकर वो जाने लगती, तभी लीसंग उसके पीछे आता है। लीसंग जूही से कहता है, तुम खुश होने का नाटक करी लेकिन तुम खुश नहीं हो। ये बातें सुनने के बाद जूही सोचने लगती, ये बात तो लीसंग करता है, ऐसी बातें तो सिर्फ लीसंग ही कर सकता है। फिर सीन शिफ्ट होता है जहाँ पर हम देखते हैं ओरिजिनल हियोंगताई अपने घर आता है, लेकिन उसे वहाँ पर कोई खाने का सामान नहीं देता है। तभी वहाँ पर ओरिजिनल हियोंगताई की मॉम आती है और वो हियोंगताई से जली होती है जुनताई की वजह से। तो हियोंगताई की माँ उसके लिए खाना लाती और कहती, ये मैं तुम्हारी वजह से करी। जहाँ पर हम देखते ओरिजिनल हियोंगताई दूसरी बार भी Golden Spoon से खाना खा लेता है। तभी हियोंगताई के डैड आ जाते हैं तो हियोंगताई की स्टेप मॉम उनके पास जाती और उनसे कहती है कि जुनताई का भविष्य तुम्हारे हाथ में है और तुम्हें इस बात पे गौर करना चाहिए कि तुम्हें उसके साथ क्या करना है। फिर सीन शिफ्ट होता है जहाँ पर ओरिजिनल लीसंग अपने घर आता है और अपनी मॉम से कहता है, क्या घर पर लीसंग है? तो उसकी मॉम कहती वो अभी थोड़ी देर में आता है। तो लीसंग उनसे खाने के लिए कहता है। फिर उसकी मॉम उनके लिए नूडल्स बनाने लगती है तो लीसंग चोरी से अपने रूम में चला जाता है। वो रूम के अंदर जाता है और थोड़ी देर बाद बाहर आता है, फिर नूडल्स खाने लगता है। तभी वहाँ पर हियोंगताई आ जाता है। ओरिजिनल हियोंगताई लीसंग को देखने लगता है। फिर लीसंग उससे कहता है कि जैसे मैंने आज तुम्हारे घर में डिनर किया है, मैं चाहता हूँ कि कल तुम मेरे घर आकर मेरे साथ खाना खाओ। ये सुनने के बाद ओरिजिनल हियोंगताई काफी शॉक्ड हो जाता है। फिर सीन शिफ्ट होता है, जूही ऑफिस में होती है, तभी उसकी कलीग का फोन आता और वो बताती कि मैंने तुम्हारा बैग ढूंढ लिया है। फिर जूही एक रेस्टोरेंट में जाती है जहां पर वो लोग बैग ओपन करते हैं और लेडी से पूछने लगते हैं कि इसमें पैसे नहीं है, इसमें 500 मिलियन पैसे थे। तो वो ओल्ड लेडी कहती वो पैसे मैंने खर्च कर दिए। जूही उसकी बात पर यकीन नहीं कर रही होती तो वो ओल्ड लेडी कहती तुम इसलिए कह रही हो क्योंकि मेरे पास Golden Spoon नहीं है। जूही Golden Spoon सुनने के बाद काफी शॉक्ड हो जाती है क्योंकि ये सारी बातें सभी लोग कर रहे होते हैं। फिर सीन शिफ्ट होता है, ओरिजिनल लीसंग के घर पर ओरिजिनल हियोंगताई आता है जहां पर लीसंग उससे खाने के लिए बोलता है। ओरिजिनल हियोंगताई खाना खाने के लिए तैयार हो जाता है। फिर वो अपने पास से Golden Spoon निकालता है तो लीसंग उससे कहता है कि ये तीसरी बार है, अगर तुमने खाना खा लिया और उसके बाद भी कुछ ना बदला तो तुम्हारे साथ बहुत बुरा होगा क्योंकि तुम ये सारी बातों पर यकीन कर रहे हो। फिर ओरिजिनल हियोंगताई कुछ नहीं बोलता और खाना खाने वाला होता है, लेकिन उसे अपनी फैमिली की मेमोरीज याद आने लगती जो उसने अच्छे दिन उनके साथ बिताए होते हैं। फिर हमें एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है। लीसंग जब घर जाता है तो वो Golden Spoon से दूसरा स्पून स्विच कर देता है।
ये काम उसने उसी दिन किया होता है जिस दिन वो लीसंग के घर गया होता है। फिर हमें ओरिजिनल हियोंगताई दिखाया जाता है जो खाना खाने वाला होता है, लेकिन वो रुक जाता है और वो बोलता है कि वो ये नहीं कर सकता है। ये बोलकर वो जाने लगता है तो लीसंग उसे पीटते हुए कहता है क्योंकि तुम्हें पता है कुछ भी नहीं बदलेगा, ये सब तुम्हारी ऐसी ही कहानियाँ हैं। तभी ओरिजिनल हियोंगताई कहते हुए कि वो इसलिए नहीं करेगा क्योंकि वो अपनी फैमिली को कभी भी नहीं बदलना चाहेगा। मेरे लिए पैसों से ज्यादा मेरी फैमिली इम्पोर्टेंट है। ये सुनने के बाद ओरिजिनल लीसंग कुछ नहीं बोल पाता और वो वहीं पर खड़ा रह जाता है। हियोंगताई की बातों से लीसंग काफी इमोशनल होकर बार में ड्रिंक करने लगता है। तभी वहाँ पर यूजिन आती है तो लीसंग कहता है कि मैं हार गया हूँ, मैंने पैसों के लिए अपने पेरेंट्स को बदल दिया है, लेकिन हियोंगताई इस बार जीत चुका है क्योंकि उसके लिए पैसों से ज्यादा उसके पेरेंट्स हैं। यूजिन उसको फिर से समझाने लगती है तो लीसंग काफी इमोशनल होकर उसे किस कर लेता है। दोनों एक दूसरे को किस करने लगते हैं तो लीसंग यूजिन के घर भी पहुंच जाता है। लीसंग यूजिन के करीब जाने लगता है, फिर उसे अचानक से याद आता है कि वो कुछ गलत कर रहा है और वो उठ के वहां से जाने लगता है। लीसंग के वहां से जाने के बाद यूजिन गुस्से में आकर कहती है कि इसका हर्जाना तुम्हें भुगतना पड़ेगा, तुमने मेरे साथ बहुत गलत किया है। फिर हम देखते हैं लीसंग जूही के घर जाता है और इमोशनल होकर गले लगा लेता है तो जूही उससे कहने लगती मुझे सच बताओ क्या तुम ही लीसंग हो? मैं इस बात से काफी परेशान हूँ। फिर ओरिजिनल लीसंग उससे कहता है कि मैं हियोंगताई मैं लीसंग नहीं हूँ। ये बोलकर वो वहाँ से चला जाता है। फिर सीन शिफ्ट होता है जहाँ पर हम देखते हैं लीसंग और हियोंगताई का बर्थडे आ चुका होता है। हियोंगताई की बर्थडे की तैयारी हो रही होती है और वो मोनकी से बातें कर रहा होता है। तभी वहाँ पर मेड आकर बताती है कि लीसंग आया है। ये सुनते ही ओरिजिनल लीसंग को ओल्ड लेडी की बातें याद आ जाती है कि दोनों लोग अपने ओरिजिनल पेरेंट्स को बर्थडे वाले दिन नहीं देख सकते हैं, वरना वो पहले जैसे हो जाएंगे। फिर लीसंग हियोंगताई को जाकर रोकने की कोशिश करने लगता है। तभी वहां पर हियोंगताई के डैड आ जाते हैं और वो ओरिजिनल हियोंगताई को देखने के बाद भी लीसंग को ही हियोंगताई बोल रहे होते हैं। ये सुनने के बाद लीसंग सोचता है कि कुछ भी नहीं बदल रहा है, इन्होंने ओरिजिनल हियोंगताई को देख लिया है लेकिन वो अभी भी मुझे हियोंगताई ही मान रहे, मतलब कि कुछ भी नहीं बदल रहा है। तभी वहाँ पर ओरिजिनल लीसंग के डैड आ जाते हैं और वो डिलीवरी बैग लीसंग को देते हुए उसका नाम लेते हैं, जहां पर ओरिजिनल लीसंग काफी शॉक्ड हो जाता है क्योंकि उसके डैड उसका ही नाम लेते हैं। लीसंग और हियोंगताई दोनों लोग करीब खड़े होते हैं। लीसंग के डैड दोनों के पास आते हुए उन्हें बैग देने लगते हैं, जहां पर वो लीसंग बोल रहे होते और ये एपिसोड यहीं पे ख़त्म हो जाता है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।